RASA International School की तरफ से आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी साहित्य का पाठ ग्यारह, जिसका नाम है पढ़क्कू की सूझ, वह पढ़ेंगे। यह एक कविता है जो रामधारी सिंह दिनकर जी द्वारा लिखी गई है। तो आइए शुरू करते हैं पाठ ग्यारह, पढ़क्कू की सूझ। एक पढ़क्कू बड़े तेज थे, तर्कशास्त्र पढ़ते थे। जहाँ न कोई बात वहाँ भी नई बात गढ़ते थे। एक रोज वह पड़े फिक्र में, समझ नहीं कुछ पाए। बैल घूमता है कोल्हू में, कैसे बिना चलाए। कई दिनों तक रहे सोचते, मालिक बड़ा गजब है। सिखा बैल को रखा इसने, निश्चय कोई ढब है। आखिर एक रोज मालिक से पूछा उसने ऐसे, अजी बिना देखे लेते तुम जान भेद यह कैसे। कोल्हू का यह बैल तुम्हारा चलता या अड़ता है, रहता है घूमता खड़ा हो या पागुर करता है। मालिक ने यह कहा, अजी इसमें क्या बात बड़ी है। नहीं देखते क्या गर्दन में घंटी एक पड़ी है। जब तक यह बजती रहती है मैं न फिक्र करता हूँ। हाँ जब बजती नहीं दौड़कर तनिक पूँछ धरता हूँ। कहा पढ़क्कू ने सुनकर तुम रहे सदा के कोरे। बेवकूफ मंतिक की बातें समझ सकोगे थोड़े। अगर किसी दिन बैल तुम्हारा सोच समझ अड़ जाए, चले नहीं बस खड़ा खड़ा गर्दन को खूब हिलाए। घंटी टुनटुन खूब बजेगी तुम न पास आओगे, मगर बूंद भर तेल साँझ तक भी क्या तुम पाओगे। मालिक थोड़ा हंसा और बोला कि पढ़क्कू जाओ, सीखा है यह ज्ञान जहाँ पर वहीं इसे फैलाओ। यहाँ सभी कुछ ठीक ठाक है यह केवल माया है। बैल हमारा नहीं अभी तक मंतिक पढ़ पाया है। यह लिखी है रामधारी सिंह दिनकर जी ने। आइए अब इसका सारांश समझते हैं।
लिखने वाला व्यक्ति था जो तर्क शास्त्र पढ़ता था। जहाँ कोई बात नहीं होती, वह वहाँ भी कोई ना कोई बात बना लेता था। एक दिन की बात है, वह चिंता में पड़ गया कि कोल्हू में बैल अपने आप कैसे घूमता है। वह सोचने लगा कि ज़रूर इसके मालिक ने इसे कोई तरकीब सिखा दी होगी। उससे यह रहा नहीं गया, उससे रहा नहीं गया और उसने ये बात अपने मा, उसके मालिक से पूछी कि बिना देखे तुम कैसे समझ लेते हो कि कोल्हू में बैल घूम रहा है या खड़ा। तब मालिक ने जवाब दिया कि क्या तुम बैल के गले में बंधी घंटी नहीं देख पा रहे हो? जब तक ये घंटी बजती रहती है तब तक मुझे कोई चिंता नहीं रहती। जैसे ही इस घंटी से आवाज़ आनी बंद हो जाती है, मैं दौड़कर बैल की पूंछ पकड़ लेता हूँ। इस पर पढ़क्कू ने कहा, तुम तो बिल्कुल बेवकूफ़ जैसी बातें कर रहे हो। ऐसा भी तो हो सकता है ना कि यह बैल एक जगह खड़ा खड़ा अपनी गर्दन हिलाता रहे। तुम समझोगे कि बैल चल रहा है, लेकिन शाम तक एक बूंद तेल भी नहीं निक, निकाल पाएगा। इस बात पर मालिक हंसकर पढ़क्कू से बोला, जहाँ से तुमने यह ज्ञान सीखा है ना, वहीं जाकर अपना यह ज्ञान फैलाओ। यहाँ पर सब सही चल रहा है, क्योंकि मेरा बैल अभी तक तर्कशास्त्र नहीं पढ़ पाया। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक कवर करेंगे। तब तक आप इसका अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।